हेलो फ्रेंड्स में कायतरी हाउटू में आप सभी का स्वागत करती हूँ और आज आपके साथ में शेयर कर रही हूँ आलू कोबी की मसालेदार फ्राइड सबजी जो हलवाई लोग बनाते हैं उसी स्टाइल में मैंने इसे बनाया है और बहुत ही टेस्टी बनती है आपसे र चलिए देखते हैं कैसे बनाना है इसे और यहाँ पर लू गोबी की सब्यची ह्काट के रखी हूँ लसन अद्रक और प्याज का पेस्ट लिया है जिसमें मैं इन्ल मैंony रका है और यह में पेस्ट तूयार कर लिया है यहां पर मैने थोड़ी से घड़े गठाट ही जिसमें एक αυτ़ ट्ुकड लिया है दो पत्ते लिये है यहां पर आट-दस काली मिर्ची ली है खेस सात लोग लेना है एक बड़ी लया चीली है एक ट्ुकड अ selfish निकालि यहां पर मैंने 3 टीस्पून लाल मिर्ची पॉडर लिया है, 2 टीस्पून धनिया पॉडर, 1 टीस्पून हल्दी पॉडर, 1 टीस्पून गरम मसाला, 1 टीस्पून जीरा लिया है, 1 टीस्पून ही राइली है यहाँ पर मैंने थोड़ से धनिया पत्ती ली है और दो हरी मिर्ची है जो मैंने चॉप करके रख रख रखी लंबाई में तेश के कॉडिक नमक लेना है और यहाँ पर लिया है तेल 3 टेबल स्पून बड़ा जममच चलिए शुरू करते हैं बनाना यहाँ पर गेस के उपर मैंने कड़ा ही रख दी है और गेस अन कर दिया है उसमें डाल रहे हूं में 1.5 टेबल स्पून ओइल और ओइल को अच्छे से गरम होने देते हैं और यहाँ पर ओइल गरम हो चुका है तो मैं सबसे पहले आलों को फ्राई करूँगी यहाँ पर हमने तेल कम लिया है क्योंकि हमारी जो सबजी बन रही वो कम क्वांटिटी में बन रही है इसलिए तेल कम लिया है ज़्यादा तेल लेंगे तो वेस्ट जाएगा तेसके कोड़िक नमक डाला है ताकि नमक आलों में अच्छे से अंदर तक हो जाए फ्राई करते समय और इन्हें लाइट गोल्डन फ्राई करेंगे यहाँ पर इसे में ढख देती हूँ ताकि आलो जल्दी से पक जाए और आप में चेक कर लेती हूँ और यहाँ पर आप देख रहे हैं इसे में बीच में भी चेक कर लिया था आलो का कलर भी गोल्डन हो चुका है और आलो चे से फ्राई हो चुके हैं तो इन्हें में निकाल लेती हूँ और ऑईल गरम है तो इसी तरह से में गोबियों को भी फ्राई कर लूँगी सबी गोबियों को एक साथ फ्राई कर लेती हूँ और टेस्क के कटिंग इसमें भी नमक डालूँगी में ताकि गोबियों में नमक अंदर तक अच्छे से चला जाए और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालूंगी ताकि गोबियों का कलर अच्छा आजाए यलो यलो रहे आपने देखा होगा हल्दी नहीं डालते हैं या कम डलती है तो गोबि वाइड वाइड दीखते हो और गंदी लगती हो सब्जी इसलिए मैं नभी फ्राई करता से में डाल दिया है और इसे मैं धक देती हूँ इसे भी मैं इसी तरह से पकाऊंगी और यह जल्दी पक देखने से अच्छे से फ्राई हो जाएंगे इसे पांश मीट हो गए हैं पकते हैं तो मैं चेक कर लेती हूँ और यहां आप देख रहे हैं कि कोबि एक्टम सॉफ्ट हो गए हैं कलर भी इनका चेंज हो चुका है यह देखी तो इन गोबियों को भी मैं अब निगाल लेती ह हूँ और यहां पर सभी गोबि मैंने निकाल लिये हैं फ्राई की होए और जो तेल बचा है उसमें में वन एन हाफ टेबल स्पून जो ऑईल बचा है वो भी डाल दोंगी और यह डाल दिया मैंने इसे भी गरम होने देते हैं तेल आप ज़रूद के साब से ले सकते हो कम जा इसी के साथ मैं यहां पर डाल रही हूँ और दूसरे मसाले यह बड़ी लाइची है इसे मैंने तोड़ के डाल दिया है राई जीरा डाला है हरी मिर्ची और अच्छे से मिक्स करना है इन सभी को यहां पर हरी मिर्ची को जाता नहीं पकाऊंगी मैं इसमें प्याज डाल और light golden होने तक पकाना है इसे टेस्क की अकॉर्डिंग्स में नमक डाल देती हूँ और इसे पकने देते हैं और इसे पाश मिट हो चुका है और यह अच्छे से पक जाते हैं पाश मिट में तो इसमें में टमाटर की प्यूरी डाल देती हूँ हल्दी और गरम मसाला डाला है लाल मिर्ची और धन्या पाउडर इन सबी को डाल के अच्छे से मिक्स करना है यहाँ पर मैंने पानी नहीं डाला है तेल में भूंज रहा है यह मसाला है इसलिए इसे हमें 5 मिन तक भूनना है वो 5 मिन्ट में अच्छे से तयार हो जाता है मसाला भूनकर अगर तेली तेल में भूनेंगे तो और यहाँ पर यह मसाला तयार हो चुका है यहाँ पर 5-6 मिन्ट लगे हैं मुझे मसाले को भूनने में और यह गोबी और अलू डाल देती हूँ जो फ्राई करके रखे थे हमने यहाँ डाल के अच्छे से मिक्स करना है और यहाँ पर अलू गोबी अच्छे से मिक्स हो चुके हैं मसाले के अंदर तो इसे में फिर से ढख देती हूँ और कम से कम 5-10 मिन तक पकाऊँगी इसे ताकि मसाला अच्छे से गोबी और अलू में चला जाए और यहाँ पर इसे 5-10 मिन हो चुके हैं पकते हुए तो चली चेक कर लेते हैं गोबी को और यहाँ आप देख रहे हैं यह बहुत ही अच्छा कलर आया है गोबी की सबजी का और तेल भी अच्छे से दिख रहा है इसके अंदर और यह गोबी और आलू बहुत अच्छे से पक चुके हैं तो मैंने गेस ओफ कर दिया है और इसे ज़्यादा मिक्स नहीं करना है और यहाँ पर यह हलवाई स्टाइल में आलो गोबी की टेस्टी डिलिशेस सबजी बन के तयार हो चुकी है और इसमें हमें थोड़ा सा धनियापती डाल देती हूँ और यहाँ पर धनियापती डल चुका है गोबी की सब्जी में और इसे आप ज़रूर ट्राइ करियेगा आपके घर में कोई महमान आए, केस्ट आए उससा में ज़रूर बनाईए, इस सब्जी को इसका टेस्ट एकदम अलग रहता है और बहुत ही टेस्टी लगती है और आपको मेरी रेसिपी केसी लगी, आलो गोबी की विल्कुल हलवाई स्टाइल में सब्जी की अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा पहली बार मेरे चैनल पाया है तो प्लीज सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिए और फिर मिलती हूँ नेक्स वीडियो में नेक्स रेसिपी के साथ में थाइंक्यू, बाई